हाय नमस्ते and welcome to my channel. Myself is Shweta Jha और आज का जो मेरा टॉपिक है S one to S eleven chemical के बारे में। S1 Chemical जो है floor cleaning chemical है। ये sanitizing के पर्पज़ भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं और ये हम लोग फ्रेशनिंग के पर्पज़ भी यूज़ कर सकते हैं। ये Chemical नॉर्मली यूज़ होता है floor, toilet, hospital, hotel, restaurant, industry, pharma industry में। अगर आप ये Chemical जो है नॉर्मली अगर आप यूज़ करते हैं क्लीनिंग के पर्पज़ तो आपको 20 एम एल देना है एक लीटर पानी में। sanitizing के पर्पज़ अगर आप ये Chemical यूज़ करते हैं तो आपको 50 एम एल देना है एक लीटर पानी में। एस टू जो Chemical है ऑल पर्पज़ cleaning chemical है। ये Chemical हम floor टाइल्स क्लीनिंग के पर्पज़ हम ये Chemical यूज़ करते हैं। कोई भी जगह को क्लीनिंग करने के लिए हम ये Chemical यूज़ कर सकते हैं। नॉर्मल क्लीनिंग के लिए हमें ये Chemical 20 से 30 एम एल लेना है एक लीटर पानी में। अगर हेवी क्लीनिंग का ज़रूरत है तो 50 एम एल लेना है हमें एक लीटर पानी में। एस थ्री जो है ग्लास cleaner लिक्विड है, मतलब ये Chemical विंडोज़, मिरर, किसी भी तरीके का ग्लास का क्लीनिंग के पर्पस, शाइनिंग के पर्पस यूज़ होता है। ये Chemical आप जो 20 से 50 एम एल आपको एक लीटर पानी में देना है किसी भी तरीके का ग्लास को क्लीनिंग या शाइनिंग के पर्पस। एस फोर Chemical जो है फर्नीचर पॉलिश Chemical है, मतलब कोई भी वुडन का सामान को पॉलिश के पर्पस ये Chemical यूज़ होता है। ये Chemical जो है रेडी टू यूज़ है, इसमें पानी मिक्स करने का कोई ज़रूरत नहीं। एस फाइव जो है रूम फ्रेशनर है, मतलब office, कॉरिडोर, वॉशरूम में रूम फ्रेशनर का पर्पस ये Chemical जो यूज़ होता है। ये Chemical रेडी टू यूज़ होता है, कोई भी पानी मिक्स करने का ज़रूरत नहीं है इस Chemical में। एस सिक्स जो है टॉयलेट बाउल cleaner है, मतलब टॉयलेट यूरिनल क्लीनिंग के पर्पस ये Chemical यूज़ होता है। ये Chemical रेडी टू यूज़ है, इसमें कोई भी पानी मिक्स करने का ज़रूरत नहीं है। एस सेवन जो है हैंड वॉश लिक्विड है। ये केम ये Chemical मतलब हैंड वॉशिंग के पर्पस यूज़ होता है। ये Chemical रेडी टू यूज़ होता है, इसमें पानी मिक्स करने का ज़रूरत नहीं है। एस एट जो है कार शैम्पू cleaning chemical है। ये automobile like car, truck, bus को क्लीनिंग के पर्पस ये Chemical यूज़ होता है। एस नाइन जो Chemical है डिश वॉशिंग क्लीनिंग लिक्विड है। ये Chemical hotel, हॉस्टल में डिश वॉश करने के पर्पस यूज़ होता है। एस टेन जो है super lime away acid cleaner है, मतलब किचन, किचन का कोई इक्विपमेंट शोवर हेड में अगर बहुत ज़्यादा स्पॉट पड़ जाता है तो उस जगह को क्लीनिंग के पर्पस ये Chemical यूज़ होता है। एस इलेवन जो है हैंड वॉश लिक्विड है। नॉर्मली हम जैसे हैंड वॉश यूज़ करते हैं हमें ये Chemical भी वैसे ही यूज़ करना है। Hope my vedio is useful. कोई भी Chemical के बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन के लिए Chemical का नाम और एम एस डी एस लिखिएगा गूगल में, Chemical का डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आ जाएगा। Thank you so much.